नमस्ते जेम्स कलाश्टेक में आपका स्वागते आज कर मोबाइल का इतना फ्याण हो गया है इतना यूज हो गया है कि लोगों के मोबाइल में बहुत सारा डाटा होता है जितना भी आप उसको जीबी प्रोवाइट करें और कम ही पड़ता है आज मैं आपको ऐसी सेटिंग् कर सकते हैं और आप उसका यूज कर सकते हैं तो चलो जाते हैं और होगे चानल पर तो जल्दी से मेरे चानल को सब्सक्राइब कर तो हम आगए अपनी मोबाइल के स्क्रीन के उपर अभी आपको क्या करना है आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है अभी यहाँ पे दिए इसमें यहां पर वो ओप्षन दिया है storage का अभी यह देखो आपने यहां पर storage जो है storage यहां पर आपको सब आपके space याने जो आपके memory का सब दिखाता है यहां पर मैंने click करने के बाद यहां पर जो image video है और आपको select करके जो unwanted है उसको delete कर देना है video भी और image भी उसके बा जाना है apps में जो play store से download है अभी play store से download होने वाले apps से यहां पर आने के बाद आपको एक apps के उपर click करना है अभी यहां पर आने के बाद यहां पर apps में दिखाता है कि clear catch है आपने यह click कर दिया कि यह clear हो जाता याने 7.7 MB का यहां पर space मेरा खली हो गया है ऐसे मैं करूंगा त तो आराम से 2GB 3GB मेरा space empty हो जाएंगा और मैं उसको other में use कर सकता हूँ अभी फिर से आपको पिछे आना यहां पर आपको सब देखना है कि आपको कहके delete करना यहां से आप आराम से कर सकते उसके बाद आपके mobile में कुछ photos होते हैं वीडियो होते हैं जो आपके काम के होते documents हो तो आपको ओ एक तो mobile में रखना पड़ेगा या आपको laptop में send करना पड़ेगा तबी यह आपका जो space है ओ empty होएगा लेकिन आपको इतना time होना चाहिए तो यहां पर आपको Google का photo app आपको download करना है यहां पर देखा मैंने photo app डाउनलोड करते हैं यहां पर आप 15GB तक इसका storage यूज कर सकते हैं तो यहां पर आपको आना account में और यहां पर देखिए 10GB तक मैंने यूज किया है 15GB आप यूज कर सकते हैं और इसको आप फिर से empty भी कर सकते हैं यहां पर मुझे ज़्यादा चाहिए तो यहां पर मेरा pair subscription होता है तो आप उसको भी ले सकते हैं इस तरह से आप अपनी space को manage कर सकते हैं और other use में ला सकते हैं और आपको बता देता हूँ कि आपकी memory जितनी full होगी उतना आपका mobile slow होगा तो आप इस तरह से अपने जो data को divide कीजिए और अपने mobile की space save कीजिए इससे आपका mobile slow होने से भी बचेगा और आपका काम भी हो जाएगा तो दो दिशे लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाद दिजिए